नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
एकजुटता के साथ परंपराओं को आगे बढ़ाने की जरूरत चंपई सोरेन। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन गुरुवार को प्रकृति उपासना का महापर्व सरहुल पूजा के अवसर पर वीर बुद्धू भगत आदिवासी कॉलेज छात्रावास हातमा, आदिवासी हॉस्टल करमटोली एवं सिरमटोली स्थित करम पूजा स्थल में आयोजित पूजा अर्चना कार्यक्रम में शामिल हुए। सीएम ने आदिवासी हॉस्टल में मांदर बजाते हुए थिरके भी, लोग भी उनके साथ झूमने लगे। सीएम ने आगे कहा कि आदिवासी कॉलेज छात्रावास में सरहुल के दौरान अपने समाज के बीच मांदर की थाप का यह यादगार पल है। मौके पर मुख्यमंत्री ने सरहुल पूजा स्थलों में पारंपरिक रीति रिवाज से पूजा अर्चना करते हुए ईश्वर से समस्त झारखंडवासियों की सुख, समृद्धि एवं उन्नति की प्रार्थना की है। मौके पर मीडिया के प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि आज का पवित्र दिन कई मायनों में महत्वपूर्ण दिन है। संयोग से आज के दिन ही सरहुल, ईद एवं नवरात्रि का त्यौहार पूरे देश में एक साथ मनाया जा रहा है। हेमंत जेल में है, पर क्या आदिवासी को प्रकृति प्रेम से दूर किया जा सकता है? कल्पना सोरेन। कल्पना सोरेन ने अपने दोनों पुत्र नितिल सोरेन और विश्वजीत सोरेन की तस्वीर एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा है कि तानाशाही ताकतों के षड्यंत्र के कारण हेमंत जी आज जेल में हैं, मगर आदिवासी को प्रकृति प्रेम से कभी दूर किया जा सकता है क्या? कभी नहीं। प्रकृति सर्वोपरि है। प्रकृति का बृहत स्वरूप अपने संघर्षी योद्धा हेमंत जी को अपना अथाह स्नेह और आशीर्वाद दे। उन्होंने मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के साथ अपने दोनों पुत्रों को सरहुल समारोह में भेजा था। कल्पना ने लिखा है कि जैसे ही सखुआ के पेड़ों पर फूल खिलने लगते हैं, हमें एक बार फिर प्रकृति के अमूल्य उपहारों का आभार व्यक्त करने का पवित्र अवसर मिलता है। पीढ़ियों से सरहुल हमारे लिए जल, जंगल, जमीन की रक्षा करने वालों हमारे पूर्वजों को याद करने का पर्व भी रहा है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मॉब लिंचिंग बिल राष्ट्रपति को भेजा। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने झारखंड विधेयक 2021 हिंसा और मॉब लिंचिंग की रोकथाम को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पास विचार के लिए भेजा है। इसमें हेमंत सोरेन सरकार द्वारा पारित कानून से जुड़े कुछ तकनीकी मुद्दे उठाए गए हैं। राजभवन के एक वरिष्ठ अधिकारी ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया है कि विधेयक को मंगलवार को राष्ट्रपति के पास भेजा गया है। वरिष्ठ अधिकारी ने अपनी पहचान उजागर नहीं करने की शर्त पर जानकारी देते हुए बताया है कि यह विधेयक दो या अधिक हिंसक व्यक्तियों के समूह को भीड़ के रूप में परिभाषित करता है, जो कि भारतीय दंड संहिता में दी गई इसी शब्द की परिभाषा से अलग है। इसमें पाँच या अधिक हिंसक व्यक्तियों के समूह को भीड़ के रूप में परिभाषित किया गया है।
पलामू में तीन धर्मों के लोगों ने मनाए अपने अपने त्यौहार। पलामू जिले के मेदिनीनगर में गुरुवार को तीन तीन उत्सव मनाए गए। मुस्लिम समुदाय ने ईद का त्यौहार मनाया तो आदिवासियों ने सरहुल पर्व। इस दोनों पर्वों के बीच मारवाड़ी समाज की सुहागिन महिलाएं एवं कुंवारी कन्या ने गणगौर पूजा में भाग लिया। मेदिनीनगर शहर के गणपति धर्मशाला में मारवाड़ी युवा मंच एवं प्रेरणा शाखा के तत्वावधान में गणगौर पूजा का आयोजन किया गया। विवाहित महिलाएं पति की लंबी उम्र के लिए गणगौर पूजा करती हैं, जबकि कुंवारी कन्याएं अच्छे वर की कामना के लिए यह व्रत रखती हैं। बता दें, डाल्टनगंज शहर के जामा मस्जिद, छोटी मस्जिद, नूरी मस्जिद सहित कई मस्जिदों में ईद की नमाज पढ़ी गई। इस दौरान सबसे अधिक भीड़ जामा मस्जिद में देखी गई। मौसम विभाग का पूर्वानुमान 18 अप्रैल तक बारिश। Jharkhand के लिए 15 दिन के मौसम का पूर्वानुमान भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने जारी किया है। इसमें बताया गया है कि 12 से 18 अप्रैल के बीच गरज चमक के साथ बारिश होगी, वज्रपात होने का भी अनुमान है। वहीं इसके बाद मौसम शुष्क रहेगा। इस दौरान सामान्य से कम बारिश होने का अनुमान है। उन्होंने बताया है कि दूसरे सप्ताह यानी 19 से 25 अप्रैल के बीच भी Jharkhand में सामान्य से कम बारिश होगी, ऐसा अनुमान है। मौसम केंद्र के प्रमुख ने बताया है कि 12 से 18 अप्रैल के बीच अधिकतम तापमान सामान्य या सामान्य से कम रहने का अनुमान है। रांची के तमाड़ से 8 केजी का आईईडी बरामद। Jharkhand में एक बार फिर नक्सलियों की साजिश नाकाम हो गई है। सशस्त्र सीमा बल ने सर्च ऑपरेशन के दौरान रांची जिले के तमाड़ इलाके से 8 किलो का आईईडी बम बरामद किया है। Jharkhand जगुआर की टीम ने सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचकर बम को डिफ्यूज कर दिया है। बता दें, लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से नक्सलियों ने ये साजिश रची थी, लेकिन सर्च ऑपरेशन चलाकर तत्परता दिखाते हुए सुरक्षा बलों ने उसकी साजिश नाकाम कर दी है। Jharkhand के रांची जिले के तमाड़ थाना क्षेत्र के मोनोगोरा आकार गोला मार्ग पर एक पुलिया से पुलिस ने आईईडी बम को बरामद किया है। Jharkhand में नक्सली दंपति समेत भाकपा माओवादी के 15 सदस्यों ने किया सरेंडर। Jharkhand में दशकों तक आतंक मचाने वाले नक्सलियों की कमर धीरे धीरे टूटती जा रही है। कोल्हान और सरंडा के बिहड़ों में आतंक मचाने वाले भाकपा माओवादी के 15 नक्सलियों ने सरेंडर कर दिया है। पश्चिमी सिंहभूम के जिला मुख्यालय चाईबासा में गुरुवार को सभी ने सीआरपीएफ एवं Jharkhand पुलिस के अधिकारियों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। बता दें, सुरक्षा बलों के सामने हथियार डालने वाले 15 नक्सलियों में से 7 की उम्र 30 साल से कम है, वहीं एक नाबालिग है और 3 की उम्र महज 19 साल है। एक नक्सली की उम्र 50 साल है। पुलिस एवं सुरक्षा बलों का कहना है कि भाकपा माओवादी संगठन के आंतरिक शोषण, भैया दोहन एवं पुलिस की लगातार बढ़ती दबिश की वजह से कई नक्सली मुख्य धारा में शामिल हो रहे हैं। नक्सलियों ने Jharkhand पुलिस एवं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के समक्ष सामूहिक रूप से सरेंडर किया है।
सरहुल पर आदिवासी हॉस्टल में Jharkhand सीएम का अलग अंदाज। Jharkhand के कोने कोने में प्रकृति पर्व सरहुल हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन राजधानी रांची के आदिवासी हॉस्टल में सरहुल पूजा में शामिल हुए। यहां से उन्होंने Jharkhand के लोगों को सरहुल, ईद और नवरात्रि की शुभकामनाएं भी दी है। बता दें, सरहुल पर आदिवासी हॉस्टल में Jharkhand के Cm champai Soren का अलग अंदाज देखा गया। इस दौरान उन्होंने सरना स्थल पर जाकर पूजा की, राज्य के लोगों की खुशहाली की कामना भी की है। वहीं Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सरहुल पूजा में हर साल शामिल होते रहे हैं। इस बार वे जेल में बंद हैं, इसलिए आदिवासी हॉस्टल नहीं आए। जमशेदपुर के एमजीएम में शव को चूहे ने कुतरा। कोल्हान के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल Mahatma Gandhi memorial medical college and hospital के शीतगृह में रखे शव को चूहे ने कुतर दिया है। आक्रोशित परिजनों ने गुरुवार सुबह एमजीएम अस्पताल परिसर में हंगामा कर दिया। परिजनों के हंगामे की वजह से अस्पताल परिसर में अफरा तफरी मच गई। मृतक के रिश्तेदार ज्ञानेश्वर सिंह ने बताया कि मानगो दाईगुट्टू निवासी श्याम सिंह मंगलवार को वाहन से गिरने की वजह से घायल हो गए थे। इलाज के लिए बुधवार की सुबह परिजनों ने एमजीएम अस्पताल के इमरजेंसी में भर्ती कराया था। इलाज के दौरान श्याम सिंह की इमरजेंसी में ही बुधवार की सुबह मौत हो गई। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और कल्पना सोरेन ने दी सरहुल की शुभकामनाएं। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी और झामुमो नेता कल्पना मुर्मू सोरेन ने सरहुल की शुभकामनाएं दी है। दोनों ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर ट्वीट के जरिए प्रकृति पर्व की शुभकामनाएं लोगों को दी है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने एक्स पर लिखा, जोहार, आप सभी को प्रकृति पर्व सरहुल के हार्दिक शुभकामनाएं। उन्होंने इसी ट्वीट में आगे लिखा है कि सरहुल का संदेश है कि प्रकृति में मौजूद पेड़ पौधों, पहाड़, नदी, जमीन, सूर्य की तरह हम सभी आपस में प्रेम, भाईचारे व एकता के साथ रहे तथा समाज से जुड़े रहे। धनबाद में अपनों संग मनाई ईद की खुशियाँ। कोयलांचल में गुरुवार को हर्षोल्लास से ईद मनाई गई। इस अवसर पर मस्जिदों, ईदगाहों में नमाजियों की काफ़ी भीड़ जुटी। पुरुषों ने मस्जिदों, ईदगाहों में नमाज अदा की, वहीं महिलाओं ने घर में ही नमाज अदा कर अल्लाह की दी हुई नेमतों के लिए शुक्रिया अदा किया है। ईद को लेकर अहले सुबह से ही मुस्लिम बहुल क्षेत्र में चहल पहल शुरू हो गई। लोगों ने नए कपड़े पहनकर मौलाना व इमाम की मौजूदगी में ईद की विशेष नमाज अदा कर देश में अमन चैन की दुआ मांगी है। बता दें, कोयला नगर मस्जिद, नूरी मस्जिद, मदनी मस्जिद, कोयला नगर मस्जिद, सबीली मस्जिद व अन्य मस्जिदों में ईद की नमाज अदा कर लोगों ने एक दूसरे के गले लगाकर मुबारकबाद दी है।
देवघर के लकड़ी मिल में लगी आग, चौदह लाख का नुकसान। Jharkhand के देवघर जिले के जसीडीह के आरोग्य भवन के बगल में स्थित राय वुड्स वर्क्स नामक लकड़ी मिल में अचानक आग लग गई। घटना में लकड़ी मिल की मशीन समेत पूरा फाउंडेशन सेट आदि जल गए। मिल मालिक मुन्ना कुमार राय ने करीब चौदह लाख रुपए की क्षति का दावा किया है। घटना की सूचना पाकर चार दमकल के साथ अग्निशमन विभाग के कर्मी आग बुझाने पहुंचे। बता दें, बुधवार रात करीब दो बजे से आग बुझाना शुरू किया गया और करीब आठ घंटे में ऑपरेशन पूरा हुआ है। सुबह दस बजे लकड़ी मिल की आग अग्निशमन विभाग के कर्मियों द्वारा पूरी तरह से बुझा जा सकी है। रिम्स में लगातार बढ़ रही है मरीजों की संख्या। रिम्स में मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। यहाँ बुखार का इलाज कराने से लेकर मेजर सर्जरी तक के लिए मरीज विभिन्न जिलों से आते हैं। यही वजह है कि यहाँ इक्कीस सौ बेड भी मरीजों के लिए कम पड़ रहे हैं। अगर सामान्य बीमारी का इलाज जिला अस्पतालों में होने लगता तो रिम्स पर मरीजों का लोड कम रहता। रिम्स में मरीजों के इलाज की चुनौती इसलिए भी है क्योंकि यहाँ वर्तमान में पैंतीस सौ मैन पावर की कमी है। इसमें डॉक्टर, नर्स और पैरामेडिकल स्टाफ भी शामिल हैं। इधर रिम्स प्रबंधन का कहना है कि इक्कीस सौ बेड में से एक सौ नब्बे आईसीयू बेड हैं, लेकिन यह मरीजों की क्षमता के हिसाब से कम है। ऐसे में मरीजों की परेशानी का सामना करना पड़ता है। Jharkhand बिहार में 100 लोगों पर संतावन फोन कनेक्शन। दूरसंचार के मामले में Jharkhand बिहार की स्थिति काफ़ी खराब है। हाल यह है कि टेली डेंसिटी के मामले में पूरे देश में बिहार सर्किल यानी Jharkhand बिहार में एक बड़ा तबका संचार सुविधाओं से अब भी दूर है। ट्राई की जनवरी 2024 की रिपोर्ट के अनुसार बिहार सर्किल का टेली डेंसिटी सिर्फ छप्पन पॉइंट छः छः प्रतिशत है। मतलब यह है कि Jharkhand बिहार में 100 लोगों पर सिर्फ संतावन कनेक्शन है। यह देश में सबसे कम है। वहीं उत्तर प्रदेश में 100 लोगों पर सड़सठ, उड़ीसा में छिहत्तर और पश्चिम बंगाल में बयासी कनेक्शन है। टेलीडेंसिटी का मतलब हर 100 लोगों पर टेलीफोन कनेक्शन की संख्या से है। बाबा मंदिर के आसपास हाई रेजुलेशन कैमरों से निगरानी। बाबा मंदिर के आसपास की जगहों की निगरानी अब सीसीटीवी कैमरों से की जाएगी। प्रशासन की ओर से क्षेत्र में ग्यारह जगहों पर हाई रेजुलेशन कैमरे लगाए गए हैं। ये सभी कैमरे नाइट विजन और मूवेबल हैं। इसका कंट्रोल रूम बाबा मंदिर में बनाया गया है और इसे जिला प्रशासन के कंट्रोल रूम से भी जोड़ा जाएगा। ये सीसीटीवी कैमरे Sarkar Bhawan road, BEd college road, Pandit Shivram Jha Chowk, Shivganga के दोनों किनारे, मानसरोवर आदि जगह पर लगाए गए हैं। अब पुलिस की नज़र इन इलाकों पर रहेगी। पलामू एसपी ने कहा, पर्व हमें परंपराओं से जोड़े रखता है। पुलिस लाइन में गुरुवार को सरहुल मनाया गया। मौके पर एसपी रिश्मा रमेशन ने कहा है कि सरहुल प्रकृति से जुड़ा पर्व है। पुलिस लाइन में इस पर्व को मनाने की परंपरा शुरू की गई है। अब प्रत्येक वर्ष यह पर्व मनाने की जरूरत है। इसकी पहल जिन लोगों ने की है वे सराहनीय हैं। इस कार्यक्रम की जानकारी मिली तो काफ़ी खुशी हुई। उन्होंने कहा है कि मिट्टी से जुड़कर ही अपनी संस्कृति की पहचान बचाई जा सकती है।
पर्व हमें परंपराओं से जोड़े रखता है। इन्होंने ईद और सरहुल की शुभकामनाएं दी। मौके पर नागपुरी नृत्य गीत प्रस्तुत किए गए। इंजीनियरिंग डिग्री पीजी के लिए ऑनलाइन कोर्स पर रोक। अब विद्यार्थी engineering and technology, planning, hotel management and catering technology, applied arts and craft and design में डिप्लोमा डिग्री तथा पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री के लिए ओपन व डिस्टेंस लर्निंग तथा ऑनलाइन कोर्स नहीं कर सकेंगे। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने इस पर रोक लगा दी है। एआईसीटीई के सदस्य सचिव प्रोफेसर राजीव कुमार ने इस बाबत अधिसूचना भी जारी कर दी है। प्रोफेसर कुमार के अनुसार एआईसीटीई पॉलिसी के मुताबिक इन कोर्सों को ओडीएल तथा ऑनलाइन कोर्स की स्वीकृति नहीं दी जा रही है। कोई संस्था या विश्वविद्यालय इस तरह के कोर्स का संचालन करते हैं तो वे एआईसीटीई पॉलिसी के विरुद्ध होंगे व इसके प्रमाण पत्र की वैधता नहीं रहेगी। पॉलिटेक्निक के छात्रों के लिए अनिवार्य किया गया कम्युनिटी वेस्ट प्रोजेक्ट। राज्य के पॉलिटेक्निक कॉलेजों में चल रहे डिप्लोमा कोर्स के सिलेबस में बड़ा बदलाव किया गया है। Jharkhand यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी द्वारा गठित हाई लेवल कमेटी ने इसकी स्वीकृति प्रदान कर दी है। साथ ही विश्वविद्यालय ने इसे लागू भी कर दिया है। इस बदलाव के तहत अब डिप्लोमा के प्रत्येक विद्यार्थी को कम्युनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट तथा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट अनिवार्य किया गया है। कम्युनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट के तहत विद्यार्थियों को फील्ड में जाकर समाज के बीच विकास कार्य, ड्रेनेज, पानी समस्या, साक्षरता आदि विषय पर गहन अध्ययन कर समस्या व उसके समाधान से संबंधित प्रोजेक्ट तैयार करने होंगे। Jharkhand हाई कोर्ट में असिस्टेंट के 410 पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू। सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे एलएलबी या स्नातक पास अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand हाई कोर्ट में नौकरी पाने का सुनहरा अवसर है। Jharkhand हाई कोर्ट ने असिस्टेंट क्लर्क के 410 पदों पर भर्ती के लिए जारी विज्ञापन के लिए बुधवार 10 अप्रैल से आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी। Jharkhand हाई कोर्ट की इस भर्ती में आवेदन करने को इच्छुक अभ्यर्थी अब निर्धारित प्रारूप व शर्तों के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। Jharkhand हाई कोर्ट की इस भर्ती का विज्ञापन 7 अप्रैल 2024 को जारी किया गया था। इस भर्ती में आवेदन को इच्छुक अभ्यर्थी को सलाह है कि आवेदन करने से पहले आवेदन योग्यता व अन्य शर्तों की विस्तृत जानकारी के लिए Jharkhand हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भर्ती नोटिफिकेशन ध्यान से देखें। रांची में सरहुल और ईद पर्व शांतिपूर्ण माहौल में मनाया गया। रांची जिले में प्रकृति पर्व सरहुल और ईद गुरुवार को शांतिपूर्ण माहौल में मनाया गया। रांची जिला पुलिस और प्रशासन की ओर से दोनों पर्वों पर सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र में प्रमुख आयोजन स्थलों पर 2000 से अधिक पुलिसकर्मियों की तैनाती किया गया था। वहीं अतिरिक्त व्यवस्था में रांची में रैफ की एक कंपनी, एक अग्निशमन दस्ता को भी लगाया गया था। जुलूस वाले मार्ग पर वाहनों की आवाजाही बंद रही। वहीं शहर के प्रमुख इलाके और संवेदनशील इलाकों में दंडाधिकारियों के साथ पुलिसकर्मियों को ड्यूटी पर लगाया गया था। मेन रोड में अल्बर्ट एक्का चौक के पास नियंत्रण कक्ष में मौजूद दंडाधिकारी हर पल की खबर लेते रहे।
Jharkhand के कुख्यात पांडे गिरोह से जुड़े हैं लॉरेंस के तार। गैंगस्टर कुख्यात लॉरेंस बिश्नोई गैंग से Jharkhand के पांडे गिरोह का तार जुड़ गया है। संगठित अपराध से जुड़े अपराधियों के विरुद्ध दर्ज मामलों को देख रही Jharkhand पुलिस की आतंकवाद निरोधक दस्ता अब पांडे गिरोह के प्रमुख विकास तिवारी से हजारीबाग स्थित सेंट्रल जेल में पूछताछ करेगी। वहीं 8 अप्रैल को गिरफ्तार पांडे गिरोह के कुख्यात अपराधी गोविंद राय को भी रिमांड पर लेकर एटीएस की टीम पूछताछ करेगी। बता दें, पूरा मामला हरियाणा के गुड़गांव से जुड़ा हुआ है। वहां 15 से 16 दिन पहले गुड़गांव में एक व्यवसायी सचिन मुंजाल की हत्या हुई थी। इस हत्याकांड में शामिल अपराधी लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़े हुए थे। जमीन घोटाले मामले में जुड़े बड़े कारोबारी की मौत। बरियातू की 8.86 एकड़ जमीन हड़पने की कोशिश मामले में ईडी के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ चार्जशीट। हिलेरियस कच्छप की मंगलवार की रात हृदय गति रुकने से मौत हो गई। सीने में दर्द की शिकायत पर हिलेरियस के स्वजन उसे लेकर रिम्स पहुंचे थे, जहां इलाज के क्रम में उसकी मौत हो गई। हिलेरियस पहले से बीमार चल रहा था, उसे कई बीमारियां थी। हिलेरियस कच्छप डीएवी बरियातू के समीप सेरेया इकलेव रोड का निवासी था। रांची में सेना की जमीन पर कब्जा मामले में 150 पर एफआईआर। जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र स्थित कचनार टोली में सेना की जमीन कब्जा करने के मामले में पुलिस ने 14 आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस मामले में 150 अन्य को आरोपी बनाया गया है। इन आरोपितों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। पुलिस की जांच में इस बात का खुलासा हुआ है कि मंगलवार को पुलिस जब कब्जा रोकने गई तो आरोपितों के द्वारा पुलिसकर्मी राजकुमार के साथ बदसलूकी की गई। इस मामले में दो प्राथमिकी हुई है। पहली प्राथमिकी सेना के अधिकारी एम के राय के बयान पर और दूसरी प्राथमिकी पुलिसकर्मी राजेंद्र कुमार राय के बयान पर हुई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.